अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम जानेंगे कि पकौड़ों को English Mai kia kehte hain। ये हमेशा के लिए हम सबके लिए एक इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन रहा है कि पकौड़ों को English Mai kia kehte hain। तो जी जनाब, पकौड़ों को English में कहते हैं फ्रिटर्स। इसी तरह अगर आप इंग्लिश लर्नर डिक्शनरी में इसकी डिफिनीशन देखें तो लिखा है कि a small piece of food that has been coated in a flour and egg mixture and fried. और ये नाउन है। ब्रिटिश English में भी इसकी डिफिनीशन कुछ इस तरह लिखी गई है, a piece of food such as apple or clam that is dipped in batter and fried in deep fat. Batter means it is a mixture of a liquid and a flour which is used for cooking. किसी भी चीज़ को कुक करने के लिए हम जो फ्लोर और लिक्विड का जो मिक्सचर यूज़ करते हैं उसे बैटर कहते हैं। अमेरिकन English में भी यही लिखा है कि small cake of fried batter usually containing corn, fruit और अदर फिलिंग्स। तो ये थी फ्रिटर्स की डिफिनीशन। और हम इसको इस सेंटेंस में किस तरह यूज़ कर सकते हैं, तो मैंने वैसे लिख दिए हैं कि fritter should turn golden brown but not burn. जैसे हम जनरली कहते हैं कि पकौड़ों को जलाओ मत, इसका कलर गोल्डन ब्राउन होना चाहिए लेकिन उससे जलना नहीं चाहिए। इसी तरह एक और सेंटेंस हम बोलते हैं, continue to turn the fritter until both side are golden brown, के पकौड़ों को क्या कुक करते जाओ लेकिन तब तक जब तक इसके दोनों साइड गोल्डन ब्राउन में कलर में तब्दील हो जाए। तो thank you so much for watching और नए वर्ड्स सीखने के लिए हमारे साथ रहिएगा। Do not forget to subscribe.